किस वर्ष कलकत्ता ब्रिटिश भारत की राजधानी बना था? तो यदि आप ऐसा देखेंगे कलकत्ता को, देखिए कलकत्ता के बाद 1911 में आपका दिल्ली बना था, कलकत्ता भी कभी ना कभी बना होगा, और वो जो सन है वो है आपका 1772 में कलकत्ता को ब्रिटिश भारत की राजधानी बनाया गया था। ऑप्शन नंबर सी 1772 में ब्रिटिश भारत की राजधानी बना था कलकत्ता। चिपको आंदोलन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो चिपको आंदोलन जो है आपका ये संबंधित है पेड़ों को काटने से बचाने हेतु। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, पेड़ों से, पेड़ों को काटने से बचाने के लिए बिल्कुल सही आंसर है चिपको आंदोलन के लिए। मुगल साम्राज्य किसके शासनकाल में अपने महानतम स्तर पर पहुंचा था? तो मुगल शासनकाल अपने महानतम स्तर पर पहुंचा था औरंगजेब के समय। ऑप्शन नंबर बी औरंगजेब के समय पहुंचा था, राइट आंसर है। डैश काल को भारतीय इतिहास के स्वर्णिम युग के रूप में वर्णित किया जाता है। तो भारतीय इतिहास के स्वर्णिम युग के रूप में वर्णित किया जाता है गुप्त काल को। ऑप्शन नंबर सी गुप्त काल यहां पर राइट आंसर है। कनिष्क एक राजा था किस वंश का? तो कनिष्क जो राजा थे ये थे आपके कुषाण वंश के राजा। ऑप्शन नंबर सी कुषाण वंश के राजा थे कनिष्क। ऑप्शन नंबर यहां पर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मराठा शासन काल में सरदेशमुखी क्या था? तो मराठा शासन काल में सरदेशमुखी जो था राजस्व पर वसूला गया एक कर था। ऑप्शन नंबर ए राजस्व पर वसूला गया कर था सरदेशमुखी। देवनागरी डैश लिपि से विकसित हुई है। तो देवनागरी जो है ये ब्राह्मी लिपि से विकसित हुई है। ऑप्शन नंबर ए ब्राह्मी लिपि राइट आंसर है। ब्रिटिश अधिकारियों पर हमला करने के लिए अठारह सौ सत्तावन में मंगल पांडे को किस जगह पर फांसी पर चढ़ाया गया था? तो अठारह सौ सत्तावन पर में बैरकपुर में फांसी पर चढ़ाया गया था मंगल पांडे को। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। डैश नदी पर वैदिक सभ्यता विकसित हुई। तो वैदिक सभ्यता सरस्वती नदी पर विकसित हुई। ऑप्शन नंबर सी सरस्वती नदी पर वैदिक सभ्यता विकसित हुई। डैश का जन्म चौहान राजा सोमेश्वर और उनकी रानी कर्पूरा देवी से ग्यारह सौ छियासठ ईसी सीई में हुआ था। तो याद रखना पृथ्वीराज चौहान जी की पिता का नाम था सोमेश्वर और उनकी माता का नाम था कर्पूरा देवी। पृथ्वीराज चौहान जी का जन्म हुआ था ग्यारह सौ छियासठ सीई में। पुंगचोलम किस राज्य का लोकनृत्य है? तो पुंगचोलम मणिपुर का एक लोकनृत्य है। ऑप्शन नंबर डी मणिपुर का लोकनृत्य है पुंगचोलम। प्रिंस खुर्रम किस रूप में जाना जाने लगा? तो प्रिंस खुर्रम को बाद में शाहजहां के रूप में जाना जाने लगा। ऑप्शन नंबर डी शाहजहां यहां पर राइट आंसर हो जाएगा प्रिंस खुर्रम के लिए। <clears throat> डैश ने बाल चक्र संधि की स्थापना की जहां बच्चों को बुनाई और कताई सिखाया जाता था। तो बाल चक्र संधि की जो स्थापना की गई ये इंदिरा गांधी ने की थी, जहां पर बच्चों को बुनाई और कताई सिखाई जाती थी। भारत को डैश अधिनियम द्वारा भारत और पाकिस्तान में विभाजित किया गया था। तो भारत को भारत पाकिस्तान में विभाजित भारत की आजादी अधिनियम के द्वारा, भारत सरकार अधिनियम के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर यहां पर माफ कीजिएगा, भारत की आज़ादी के तहत भारत को आज़ाद करने के लिए अंग्रेजों ने जो है शर्त लगी थी कि इसको हम दो भागों में बांटेंगे, एक पाकिस्तान और दूसरा भारत। डैश को प्यार से बा कहा जाता था, बा। तो याद रखना कस्तूरबा गांधी जी को प्यार से बा कहा जाता था। ऑप्शन नंबर यहां पर भी कस्तूरबा गांधी जी को प्यार से बा कहकर बुलाया जाता था। तक्षशिला विश्वविद्यालय में राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र के प्रोफेसर कौन थे? तो तक्षशिला विश्वविद्यालय की बात हो रही है, राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र के जो प्रोफेसर थे वो थे आपके Kautilya. Option number D Kautilya यहां पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। हैदराबाद का अंतिम निजाम कौन था? तो हैदराबाद का जो आखिरी निजाम था मीर ओस्मान अली खान। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, मीर ओस्मान अली खान हैदराबाद का अंतिम निजाम था, राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन विक्रमादित्य के दरबार में नवरत्न का हिस्सा नहीं था? नवरत्न का हिस्सा नहीं था तो कालिदास जी थे, वरचुरी, वररुचि भी जी थे और क्षणपाक जी भी थे, सूरदास जी नहीं थे। <clears throat> विक्रमादित्य के नवरत्न में से सूरदास जी नहीं थे, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किसकी जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है? तो अशोक के शिलालेखों से जीवन व्रत, आंतरिक नीति, विदेश नीति, इन सभी की जानकारी मिलती है। ऑप्शन नंबर डी, इन सभी की जानकारी मिलती है, राइट आंसर है। गुजरात का शासक बहादुर शाह किसके साथ हुए संघर्ष में मारा गया था? <clears throat> तो गुजरात का शासक बहादुर शाह पुर्तगालियों के साथ हुए संघर्ष में मारा गया था। ऑप्शन नंबर सी, पुर्तगालियों के साथ हुए संघर्ष में मारा गया था। सारनाथ स्तंभ का चक्र निम्न में से किसे इंगित करता है? तो सारनाथ स्तंभ का जो चक्र है <clears throat> प्रगति को इंगित करता है, ऑप्शन नंबर सी प्रगति। तिनकटिया प्रथा का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? तो तिनकटिया प्रथा चंपारण से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए चंपारण से संबंधित है। हर्षवर्धन की वल्लभी विजय निम्नलिखित शिलालेखों में से किस में पाई गई थी? तो वल्लभी विजय हुई थी आपकी नवसारी ताम्रपत्र शिलालेख में से, ऑप्शन नंबर सी नवसारी ताम्रपत्र शिलालेख यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अकबर के समय मुगल साम्राज्य की पश्चिमोत्तर सीमा क्या थी? अकबर के समय मुगल साम्राज्य की पश्चिमोत्तर सीमा थी हिंदुकुश पर्वत, ऑप्शन नंबर बी हिंदुकुश पर्वत। निम्न में से कौन सा तत्व धम्म में वर्णित नहीं था? धम्म में वर्णित नहीं था तो धम्म में आपका माता पिता का की आज्ञा का पालन है वर्णित, दान पुण्य भी है, भ्रात भाव भी है, संघ के प्रति आस्था, ये धम्म में वर्णित नहीं, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से किस कार्य का श्रेय लॉर्ड डलहौजी को नहीं दिया जाता है? नहीं दिया जाता है तो लॉर्ड डलहौजी को पंजाब का विलय दिया जाता है, बंगाल का विलय भी, सतारा का भी, मैसूर का विलय का श्रेय लॉर्ड डलहौजी को नहीं दिया जाता।
कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है? तो गौतम बुद्ध जी से संबंधित नहीं है पावापुरी। बाकी ऊपर के तीनों गौतम बुद्ध जी से संबंधित है, पावापुरी का संबंध गौतम बुद्ध जी से नहीं है। विजयनगर साम्राज्य का कौन सा शासक पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क का मित्र था? तो विजयनगर साम्राज्य के कृष्णदेव राय जो शासक थे ये अल्बुकर्क के मित्र थे। Option number C Krishnadeva Raya right answer है। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य लॉर्ड कर्जन के समय काल में नहीं हुआ? तो लॉर्ड कर्जन के समय काल में हंटर आयोग का गठन नहीं हुआ, बाकी सभी हुए हैं। बंगाल विभाजन भी लॉर्ड कर्जन के समय का है, भारत लोक सेवा मंडल का गठन भी है और अकाल आयोग का गठन भी है। हंटर आयोग नहीं है लॉर्ड कर्जन के समय। निम्न में से किस प्रतिहार राजा ने प्रमाण की उपाधि धारण की थी? तो प्रमाण की उपाधि ली थी मिहिर भोज ने। Option number A Mihir Bhoj ने प्रमाण की उपाधि ली थी, धारण की थी। गुरु नानक देव सिख धर्म के प्रवर्तक का जन्म कहां पर हुआ था? तो गुरु नानक देव जी का जो जन्म हुआ था यह हुआ था तलवंडी में। ऑप्शन नंबर यहां पर सी तलवंडी गुरु नानक देव जी की जन्मस्थली है, राइट आंसर है। धमेक स्तूप निम्नलिखित में से किस राज्य पर स्थित है? तो धमेक स्तूप जो है सारनाथ, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा धमेक स्तूप के लिए सारनाथ। असहयोग आंदोलन कब से कब तक चलाया गया था? तो असहयोग आंदोलन चलाया गया था सितंबर 1920 से अप्रैल 1922, असहयोग आंदोलन। रणजीत सिंह को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो रणजीत सिंह जी को राजा की उपाधि जमान शाह ने दी थी। Option number C Zaman Shah right answer है। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल था? तो बंगाल का आखिरी गवर्नर जनरल था William Bentinck. Option number A William Bentinck right answer है। निम्नलिखित में से किस युद्ध के पश्चात बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी? तो बाबर ने गाजी की उपाधि खानवा के युद्ध के बाद धारण की थी। ऑप्शन नंबर सी खानवा के युद्ध के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी। निम्नलिखित में से कौन सी घटना वॉरेन हेस्टिंग्स के काल से संबंधित नहीं है? तो वॉरेन हेस्टिंग्स के काल से संबंधित नहीं है आपका हेलबरी कॉलेज की स्थापना। Option number D Haileybury college की स्थापना। भगवान बुद्ध ने अपना पहला धर्मोपदेश कहाँ दिया था? तो भगवान बुद्ध ने अपना पहला धर्मोपदेश दिया था सारनाथ में। ऑप्शन नंबर सी सारनाथ में दिया था। सन 1928 में कोलकाता में अखिल भारतीय मजदूर एवं किसान पार्टी का अध्यक्ष कौन था? तो अखिल भारतीय मजदूर एवं किसान पार्टी का अध्यक्ष था Sahel Singh Josh. Option number C Sahel Singh Josh. Sikh धर्म को निम्नलिखित में से किस शताब्दी में स्थापित किया गया था? तो सिख धर्म को स्थापित किया गया था पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में। ऑप्शन नंबर सी पंद्रहवीं से सोलहवीं शताब्दी राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। गुजरात राज्य में पहली बार जजिया कर लागू करने वाला शासक कौन था? तो गुजरात राज्य में सबसे पहली बार जजिया कर लागू करने वाला शासक था अहमद शाह प्रथम। Option number A Ahmad Shah प्रथम।
निम्नलिखित में से किस राजपूत राजपूत वंश का संबंध अग्निकुल से नहीं है? अग्निकुल से नहीं है तो चंदेल राजपूत वंश का संबंध अग्निकुल से नहीं है। Option number D, Chandel Rajput वंश। बंगाल के विख्यात संत चैतन्य निम्नलिखित में से किस शासक के समकालीन थे? तो संत चैतन्य अलाउद्दीन हुसैन शाह के समकालीन थे। Option number A, Alauddin Hussain Shah right answer है। निम्नलिखित में से किसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी धर्मपाल ने। Option number B Dharmapala right answer है। भारत का कौन गवर्नर जनरल ओवन मेरेडिथ के नाम से कविताएं लिखता था? तो ओवन मेरेडिथ के नाम से लॉर्ड रिटन कविताएं लिखते थे। ऑप्शन नंबर यहां पर C, Lord Lytton Owen Meredith के नाम से कविताएं लिखते थे। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। योग दर्शन के प्रतिपादक इनमें से कौन थे? योग दर्शन के प्रतिपादक, तो योग दर्शन के प्रतिपादक थे आपके Patanjali. Option number A Patanjali योग दर्शन के प्रतिपादक थे। मराठा काल में ग्राम प्रशासन की देखभाल करने वाला अधिकारी निम्नलिखित में से कौन था? तो मराठा प्रशासन के समय <clears throat> ग्राम प्रशासन की देखभाल करता था Patil. Option number B Patil right answer है। किस मुगल शासक के शासनकाल में जजिया पुनः लगाया गया था? तो जजिया पुनः लगाया गया था औरंगजेब के समय। ऑप्शन नंबर बी <clears throat> औरंगजेब के समय जजिया कर पुनः लगाया गया था। निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय सैनिकों के लिए समुद्र यात्रा अनिवार्य कर दी गई थी? तो भारतीय सैनिकों के लिए समुद्र यात्रा अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अनिवार्य कर दी गई थी। ऑप्शन नंबर बी। जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण आधारभूत सिद्धांत क्या माना जाता है? तो जैन धर्म में अहिंसा महत्वपूर्ण और आधारभूत सिद्धांत माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी अहिंसा। फैजी डैश के दरबार में रहते थे, तो फैजी अकबर के दरबार में रहते थे। Option number D right answer है। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के नेता आचार्य विनोबा भावे ने कहां से इस आंदोलन का प्रारंभ किया? तो आचार्य विनोबा भावे जी ने पवनार से इसको शुरू किया था। ऑप्शन नंबर सी पवनार से स्टार्ट हुआ था व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन। नचिकेता और यम के बीच सुप्रसिद्ध संवाद किस उपनिषद में उल्लिखित है? तो नचिकेता और यम के बीच कठोपनिषद में ये उल्लिखित है। Option number C Kathopanishad right answer है। चीन में बॉक्सर विद्रोह कब हुआ था? तो चीन में जो बॉक्सर विद्रोह हुआ था सन 1900 में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी सन 1900 में चीन में जो है बॉक्सर विद्रोह हुआ था। एंग्लो मैसूर युद्ध के पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल के राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो एंग्लो मैसूर युद्ध के बाद बंगाल का जो राज्यपाल नियुक्त किया गया था रॉबर्ट क्लाइव को नियुक्त किया गया था। Option number B Robert Clive को बंगाल का जो है राज्यपाल नियुक्त किया था। डैश वंश जिसने 1206 में 1206 से 1290 तक उत्तर भारत पर शासन किया, कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा स्थापित किया गया था। तो याद रखना कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा स्थापित किया गया था गुलाम वंश, और गुलाम वंश ने शासन किया था 1206 से लेकर 1290 तक। अलग अलग राजाओं ने यहाँ पर, कुतुबुद्दीन ऐबक सबसे पहले राजा थे, उसके बाद अलग अलग राजाओं ने शासन किया, याद रखना, ठीक है ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कल्हण ने बारहवीं शताब्दी में कश्मीर के राजा पर एक पुस्तक का लेखन किया जिसका नाम बताओ। तो कश्मीर के राजा पर पुस्तक लिखी गई है राज तरंगिणी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इसको कल्हण ने लिखा था, option number B Raj Tarangini right answer है। अगला क्वेश्चन देखिए, जीत का सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा प्रतीक बुलंद दरवाजा किस शासक ने बनवाया था? तो बुलंद दरवाजा बनवाया था अकबर ने, ऑप्शन नंबर यहां पर सी, अकबर ने बनवाया था बुलंद दरवाजा, यहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गुरु गोविंद सिंह सिखों के कौन से नंबर के गुरु थे? तो गुरु गोविंद सिंह जी सिखों के दसवें नंबर के गुरु थे, ऑप्शन नंबर यहां पर बी, दसवें नंबर के गुरु थे गुरु गोविंद सिंह जी सिखों के। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया कि पर्युषण डैश समुदाय के लिए एक महत्वपूर्ण पर्व है। तो पर्युषण नामक पर्व जैन समुदाय के लिए एक महत्वपूर्ण पर्व है, ऑप्शन नंबर बी जैन समुदाय के लिए बहुत महत्वपूर्ण पर्व है। अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह उस समय हुआ था जब डैश का गवर्नर जनरल था। तो अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह हुआ था जब लॉर्ड कैनिन गवर्नर, भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिन, याद रखना लॉर्ड कैनिन के समय अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। डैश मंदिर कर्नाटक में हम्पी का वास्तुशिल्पी असाधारण और दर्शनीय स्थल है। तो याद रखना विट्ठल मंदिर ये कर्नाटक में हम्पी का वास्तुशिल्पी और असाधारण एक दर्शनीय स्थल है, विट्ठल मंदिर। सिख धर्म ग्रंथ के पहले आधिकारिक संस्करण आदि ग्रंथ को पांचवें सिख गुरु ने लिखा था, उनका नाम बताना है। तो पांचवें सिख गुरु थे गुरु अर्जुन देव जी। इन्होंने सिख धर्म ग्रंथ के पहले आदि आधिकारिक संस्करण आदि ग्रंथ को लिखा था, संकलित किया था। Guru Arjan Dev ji, option number C. Guru Gobind Singh ji ने सिखों को हर समय पांच वस्तुओं को धारण करने की आज्ञा दी। कौन सी एक वस्तु इन पांचों में से नहीं है? तो देखो पांच वस्तु में से कंघा भी था, केश भी था, कड़ा भी था, कील नहीं है। ऑप्शन नंबर सी केश, कंघा, कड़ा, कील नहीं है, याद रखना, ऑप्शन नंबर सी। दो वस्तुएं और बताइए यदि आपको पता हो तो। दो वस्तुएं और बताइए, कंघा, केश, कड़ा, और दो वस्तुएं और जो कि पंजाबी धारण करते हैं, कमेंट करके बताना है। जहांगीर डैश मुगल सम्राट ने 1605 में भारत पर 1627 तक में अपनी मृत्यु तक शासन किया। तो जहांगीर कौन से नंबर के मुगल सम्राट थे? तो चौथे नंबर के मुगल सम्राट थे जहांगीर। इन्होंने 1605 से 1627 तक अपनी मृत्यु तक जो है शासन किया था। अरविंदो घोष का जन्म कलकत्ता, जिसको अब कोलकाता बोला जाता है, में हुआ था। सन क्या था? तो अरविंदो घोष जी का जन्म 15 अगस्त अठारह सौ बहत्तर में कोलकाता में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी 15 अगस्त अठारह सौ बहत्तर यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जलियांवाला बाग हत्याकांड जिसे अमृतसर नरसंहार के रूप में भी जाना जाता है, पंजाब के अमृतसर के जलियांवाला बाग में कब हुआ था? आपको बताना है। इनमें से क्या आंसर सही हो जाएगा, आपका ऑप्शन क्या सही है? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड आप सभी को पता है 13 अप्रैल 1919, यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा 13 अप्रैल 1919, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है। <clears throat> 1909 में जेल से रिहा होने के बाद अरविंदो घोष ने डैश दो साप्ताहिक समाचार पत्रों की शुरुआत की। बताओ, अरविंदो घोष जी ने दो साप्ताहिक समाचार पत्रों की शुरुआत की, वो कौन-कौन से थे? तो वो थे आपके अंग्रेजी में कर्मयोगिनी और बंगाली में धर्म। कर्मयोगिनी और धर्म नाम के, ऑप्शन नंबर यहां पर सी सही आंसर हो जाएगा, कर्मयोगिनी और धर्म राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। मोहनदास करमचंद्र गांधी को 1915 में दक्षिण अफ्रीका में एम्बुलेंस सेवाओं में उनके योगदान के लिए केसर ए हिंद के पुरस्कार से सम्मानित किया था। किसने किया था केसर ए हिंद के पुरस्कार से सम्मानित? <clears throat> तो गांधी जी को केसर ए हिंद के पुरस्कार से सम्मानित किया था लॉर्ड हार्डिंग ने। Option number B Lord Hardinge ने केसर ए हिंद के सम्मान से पुरस्कार से सम्मानित किया था। प्लासी की लड़ाई सिराजुद्दौला और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में कब लड़ी गई थी? तो प्लासी की लड़ाई जो लड़ी गई थी ये लड़ी गई थी 23 जून सत्रह सौ सत्तावन, 23 जून सत्रह सौ सत्तावन। अठारह सौ तिरासी में डैश द्वारा पेश किया गया इल्बर्ट बिल प्रस्तावित विवादास्पद कदम था। इल्बर्ट बिल प्रस्तुत किया था लॉर्ड रिपन ने और ये विवादास्पद बिल था। Option number B Lord Ripon ने इल्बर्ट बिल को प्रस्तुत किया था, राइट आंसर हो जाएगा। अश्वघोष द्वारा रचित एक महाकाव्य है, इनमें से कोई एक अश्वघोष द्वारा एक रचित महाकाव्य है जिसमें बुद्ध के जन्म से लेकर उनकी जो है निर्वाण प्राप्त करने तक की बुद्ध के जीवन के बारे में वर्णन किया गया है। तो अश्वघोष ने लिखी है बुद्ध चरित्र। बुद्ध चरित्र में बुद्ध के जन्म से लेकर निर्वाण प्राप्त करने तक के बुद्ध के जीवन के बारे में बताया गया है। तो ऑप्शन नंबर यहां पर आपका बुद्ध चरित्र बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए। डैश गुफाओं में कैलाश मंदिर दुनिया का सबसे बड़ा चट्टान निर्मित स्मारक है। <clears throat> तो दुनिया का सबसे बड़ा चट्टान निर्मित स्मारक कैलाश मंदिर एलोरा में है। ऑप्शन नंबर डी एलोरा, यहां पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए, एलोरा। मोरोपंत तंबे और भागीरथी सप्रे की पुत्री के रूप में कौन प्रसिद्ध हुई? तो मोरपंत, मोरोपंत तंबे और भागीरथी सप्रे की जो पुत्री थी वो थी आपकी रानी लक्ष्मीबाई जी। इनको सब जानते हैं, ऑप्शन नंबर यहां पर भी रानी लक्ष्मीबाई बाई जी <clears throat> बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए किस आयोग का गठन किया गया? तो जलियांवाला हत्याकांड जांच के लिए हंटर कमीशन का जो है गठन किया गया था। Option number C Hunter commission यहां पर राइट आंसर है। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को किस वर्ष में फांसी दी गई? तो भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को 1931 में फांसी दी गई थी। ऑप्शन नंबर ए 1931 राइट आंसर है। <clears throat> डैश के जन्मदिन के की स्मृति में वेसक स्मृति दिवस मनाया जाता है। <clears throat> तो वेसक स्मृति दिवस बुद्ध के जन्म दिवस की स्मृति मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी, बुद्ध के जन्म दिवस की स्मृति में वेसक दिवस मनाया जाता है, वेसक स्मृति दिवस। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा सही मिलान नहीं है, गलत दिया गया है। तो देखो नीचे के पढ़ो, यजुर नीचे से स्टार्ट करो। यजुर्वेद यज्ञ संबंधी सूत्रों का ज्ञान है, बिल्कुल सही है। अथर्ववेद जादू के सूत्रों का ज्ञान है। ऋग्वेद स्तुति के भजन का ज्ञान है, बिल्कुल सही है। सामवेद विज्ञान का ज्ञान नहीं है, सामवेद आपका संगीत से संबंधित है, ठीक है, याद रखना, सामवेद संगीत से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर गलत दिया गया। परिवार और दोस्तों के लिए आयशा के रूप में जाने जाने वाली इस राजकुमारी ने सवाई मानसिंह द्वितीय बहादुर से विवाह किया और इसे दुनिया में डैश के रूप में जाना जाता है। <clears throat> तो सवाई मानसिंह द्वितीय से शादी की थी किसने? महारानी गायत्री देवी, ठीक है, महारानी गायत्री देवी। ऑप्शन नंबर डी यहां पर महारानी गायत्री देवी के रूप में इनको जाना जाता है, ऑप्शन नंबर डी। <clears throat> अगला क्वेश्चन, छत्रपति शिवाजी और सोयरा बाई ने अपने पुत्र का नाम क्या रखा? तो छत्रपति शिवाजी और सोयरा बाई ने अपने पुत्र का नाम रखा था Raja Ram. Option number C Raja Ram यहां पर राइट आंसर है। सत्य शोधक समाज की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? तो सत्य शोधक समाज की जो स्थापना की थी, यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं ज्योतिबा फुले जी ने की थी। Option number A Jyotiba Phule ji यहां पर राइट आंसर है। संत कबीर ने अपना आध्यात्मिक प्रशिक्षण डैश नामक गुरु से प्राप्त किया। तो संत कबीर जी ने अपना आध्यात्मिक प्रशिक्षण रामानंद जी से प्राप्त किया था। Option number B Ramanand ji right answer है। मयूर सिंहासन को किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो मयूर सिंहासन को शाहजहां के द्वारा शुरू किया गया था। Option number D Shahjahan. Manikarnika dash के रूप में जाना जाता है, तो मणिकर्णिका को जाना जाता है रानी लक्ष्मीबाई जी के रूप में। Option number C Rani Lakshmibai ji, option number यहां पर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। श्वेतांबर और दिगंबर डैश के रूप में जाना जाने वाला दो समुदाय है, तो श्वेतांबर और दिगंबर ये जैन समुदाय हैं। ऑप्शन नंबर बी जैन समुदाय हैं, श्वेतांबर और दिगंबर, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से शब्द कथन किसका है कि सभी राष्ट्रों के लिए एक ध्वज आवश्यक हो, इसके लिए लाखों लोग मारे गए हैं। तो सभी राष्ट्रों के लिए एक राष्ट्रीय ध्वज हो, महात्मा गांधी जी ने यह बोला है। Option number C Mahatma Gandhi ji बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। शिवाजी के उस पुत्र का नाम क्या था जिस जिसका जन्म सईबाई से हुआ था? तो शिवाजी के उस पुत्र का नाम जिसका जन्म सईबाई से हुआ था संभाजी था। ऑप्शन नंबर सी संभाजी यहां पर राइट आंसर है। मोहम्मद गौरी का पहला आक्रमण कब हुआ था? जब उसने मुल्तान पर हमला किया था। तो मोहम्मद गौरी का पहला आक्रमण हुआ था आपका, वो सन था 1175 ईस्वी और उसने मुल्तान पर हमला किया था। ऑप्शन नंबर बी 1175 <clears throat> ईस्वी राइट आंसर है। गुरु डैश को चर्मकार संत के रूप में जाना जाता है, तो चर्मकार संत के रूप में गुरु रविदास जी को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए रविदास जी को चर्मकार संत के रूप में जाना जाता है।
नेहरू लियाकत समझौता पर किस वर्ष हस्ताक्षर हुए? तो नेहरू लियाकत समझौते पर पंद्रह सौ माफ कीजिएगा 1950 में हस्ताक्षर हुए। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर 1950 में नेहरू लियाकत समझौते पर हस्ताक्षर हुए, 1950 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।